आज हम आलू के पापड़ और चिप्स बनाएँगे। पहले हम पापड़ बनाएँगे, जिसके लिए हमने आलू को उबाल लिया है और उनको कद्दूकस कर लिया है। अब हम उसमें दरदरी पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे। उसके बाद हम उसमें जीरा डालेंगे। और काला नमक डालेंगे। बर्थ हो तो आप सेंधा नमक भी डाल सकते हैं और सफ़ेद नमक भी। मैं काला नमक डाल रही हूँ, स्वाद के अनुसार, बल्कि हल्का डालें। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें आलू की गांठें ना रहे, इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम एक प्लेट लेंगे और हथेली पर हम ऑयल लगाकर आलू की छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। इस तरह से छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। हम इसी तरह से हथेली पर तेल लगा लगा के जितना बड़ा आपको पापड़ बनाना है उसी हिसाब से आप लोई भी बना सकते हैं। अगर पापड़ छोटा बनाना है तो छोटी लोई बना ले, अगर बड़ा पापड़ बनाना है तो बड़ी लोई बना ले। जिस तरह का पापड़ आपको बनाना है उसी तरह की लोई बनाकर तैयार कर लें। हमने सभी लोई बनाकर तैयार कर ली है। अब हम एक पोलोथीन लेंगे और एक हम उसके ऊपर रखने के लिए कटिंग कर लेंगे और उसको ऑयल लगा लेंगे, ऊपर भी और नीचे वाली पन्नी पर भी। अब हम एक लोई को रखेंगे और उसके ऊपर दूसरी पन्नी रखकर उसको रोटी की तरह फैला लेंगे। आप इसे बेलन की मदद से भी फैला सकते हैं, लेकिन ये हाथ से ही फैल जाता है अच्छी तरह। पन्नी को आप अच्छे से लगाएँ और इसको फैला लें। इसी तरह से सब पापड़ बनाकर तैयार कर लें।
अब हम दूसरी लोई रखेंगे और थोड़ा ऑयल लगा लेंगे ऊपर नीचे और इसको रखकर हम फिर इसी तरह से फैला लेंगे। इसी तरह से हम सभी पापड़ को बनाएंगे। ये पापड़ हम देसी स्टाइल से बना रहे हैं, क्योंकि गांव में सब सुविधाएं नहीं होती, इसीलिए इन्हें नॉर्मल आदमी भी बना सकता है, बिना किसी मशीन के हेल्प के, सिर्फ हाथों से ही इसको बना सकते हैं। हम VillageStyle से इनको बनाना आपको बता रहे हैं, क्योंकि यहाँ सबके पास मशीनें नहीं होती। आगे भी हम इसी तरह से लोई रखेंगे और बना लेंगे। अच्छी तरह से आप इसको फैलाएं। पतला और मोटा दोनों तरह का आप बना सकते हैं, लेकिन न ज़्यादा मोटा बनाएं न ज़्यादा बारीक, बीच का बनाएं, जिससे खाने में अच्छा लगता है। इस तरह से हम सभी पापड़ को बनाकर धूप में सुखा लेंगे। जब ये सूख जाएं तब हम इनको स्टोर करके रख सकते हैं। जब हमें ज़रूरत हो तब हम उनको भून लेंगे। अब ये सूख कर तैयार हो गए हैं। दो तरह के आलू होते हैं, एक लाल और सफ़ेद। हमने दोनों तरह के आलू से पापड़ बनाए हैं। अब हम चिप्स बनाएंगे। चिप्स के लिए हमने आलू छील लिए हैं और उनको पानी में भिगो दिया है। आप चाहें तो इन्हें फिटकरी के पानी में भी भिगो सकते हैं। हम इनको चाकू की मदद से काटेंगे इस तरह से। सभी चिप्स को हम इसी तरह से काट लेंगे और पानी में भिगोते जाएंगे। इसी तरह से हम काटते जाएंगे, क्योंकि ये Deshi Style से हम बना रहे हैं बिना किसी साधन के। चाकू की हेल्प से ही हम सब पापड़ को काट लेंगे एक तरह से। जो पापड़ चिप्स को सॉरी इसी तरह से हम सभी चिप्स को चाकू की हेल्प से काट कर तैयार कर लेंगे और इनको पानी में दो तीन घंटे के लिए भिगो देंगे, या शाम को काटे तो पूरी रात भीगे रहें। सुबह हम, हम इनको धोकर साफ पानी में तो दूसरे पानी में इसको डाल लेंगे इस तरह से निकाल के। हमने सभी चिप्स को धो लिया है।
इस तरह से हम साफ पानी से साफ कर लेंगे इनको और निकाल लेंगे। अब हमने सभी चिप्स को अच्छे पानी में धोकर निकाल लिया है और अब हम गैस जलाकर उस पर एक भगोना रखेंगे और उस भगोने को हम आधा पानी से कर लेंगे। पानी में हम नमक डाल देंगे। आप किसी भी तरह का नमक डाल सकते हैं, सफ़ेद, काला या सेंधा नमक। जब पानी में उबाल आने लगे तब हम उसमें चिप्स डालें। एक उबाल आने पर हमने पानी में सभी चिप्स को डाल दिया है और जब दूसरा उबाल आएगा तब हम इनको देखेंगे कि ये गल गए हैं। अगर ये हल्का हल्का गल गए हैं तो हम गैस को बंद करके चिप्स को पानी में से छान लेंगे। चिप्स का पानी निकाल देंगे, छलनी पर रख कर निकाल लें या आप किसी भी तरह से इसका पानी अलग कर दें। अब हम एक कपड़ा बिछा लेंगे धूप में और उस पर हम चिप्स को फैला देंगे। चिप्स को अच्छी तरह फैलाने के बाद हम उसको अच्छी तरह फैलाने के बाद हम इनको सुखा लेंगे। सब चिप्स फैल गए हैं। अब हम इनको धूप में दो दिन तक सुखाएंगे। सूखने के बाद हम इनको स्टोर कर लेंगे। सभी चिप्स बनकर तैयार हैं और सूख भी गए हैं। बीच बीच में हम इनको धूप दिखाते रहें। चिप्स बनकर तैयार हो गए हैं।